जस्ट अभी सीए इंटर कॉस्ट का एग्जाम खत्म हुआ है सितंबर 24 टर्म। uh, मेरा काफी लोगों से इंटरेक्शन हुआ। इनफैक्ट मैंने जस्ट अभी पेपर को बहुत डिटेल में देखा तो आ, लोगों से जो बात हुआ, स्टूडेंट से बात हुआ और जो मेरा खुद का पेपर का एनालिसिस था आ, वो ये कहता है कि जो पेपर का लेवल ऑफ डिफिकल्टी था, सो इजी, मॉडरेट और टफ में अगर कहां पे काउंट करना है, सो I think ये पेपर मॉडरेट के अंदर में काउंट किया जाएगा। ये इजी कोई एंगल से नहीं था, ना ही कोई बहुत टफ था कि लोग एकदम पा, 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 परेशान हो जाए, पागल हो जाए कि यार ये क्या हो गया। पर इस पेपर के अंदर में प्रॉब्लम ये था कि बहुत ही लेंदी पेपर था। सो, मेरे ख्याल से तीन घंटा के अंदर में ये पेपर पूरा ढंग से वर्किंग नोट के साथ या पूरा अच्छे से प्रेजेंटेशन के साथ करना बहुत मुश्किल था। इनफैक्ट मेरा मैक्सिमम लोगों से जो बात हुआ, बहुत ही कम लोगों ने हंड्रेड मार्क्स का पेपर अटेम्प्ट कर पाया। तो hundred out of hundred ten to fifteen marks लोग का काफी लोग का छूटा था। सो टू समराइज, ये पेपर के अंदर में जो एमसीक्यू वाला पोर्शन था, जो एमसीक्यू भी था वो भी ऐसा नहीं था कि बड़ा फटाफट एकदम क्विक फटाफट कैलकुलेटर में हो जाए। जो प्रोसेस कॉस्टिंग का था उसके लिए फुल फ्लेजेड तीन स्टेटमेंट बनाकर कैलकुलेशन करना था। जो मटेरियल वाला था उसके लिए भी थोड़ा कैलकुलेशन करना था। जो दो दो नंबर का भी एमसीक्यू था उसमें टाइम लग रहा था। सो पेपर में एमसीक्यू कोई भी डिफिकल्ट नहीं था, पर वो इतना टाइम कंज्यूमिंग था कि उस एग्जाम के प्रेशर में आके वो क्विक स्पीड के साथ करना थोड़ा मुश्किल हो गया था। रहा बात डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन, कुछ कुछ इजी क्वेश्चन आए थे, जैसे रिकंसिलेशन वेरी इजी। जो स्टैंडर्ड कॉस्टिंग था नौ वेरिएंस पूछा था, नौ मार्क का था, नौ वेरिएंस पर ऑब्वियस बात है था बड़ा इजी क्वेश्चन, पर टाइम कंज्यूमिंग था। इसके अलावा जो कॉस्ट शीट था वो भी इजी था। तो पेपर ओवरऑल इजी था। जो थ्योरी वाला पोर्शन था, जो अगर जो हमारा सुपर 25 वाला मैराथन अगर वो करके जाए तो बहुत कुछ क्वेश्चन वहां से कॉमन था। पर वही है कि वो एग्जाम के प्रेशर में इजी हो या नहीं हो, पर वो जो तीन घंटे में जब सर पे टाइम नाच रहा होता है ना यार, तीन घंटे में पेपर खत्म करना है, तो इजी या मॉडरेट क्वेश्चन में भी थोड़ा गलती होने का चांस लगता है। सो एनीवेज, एक बात तो एकदम माइंड में सेट कर लो, जिन्होंने paper I think 75 plus attempt करके आया है विथ रीजनेबल एक्यूरेसी, आपको बिल्कुल चाप नहीं लेना। अब रहा बात कि आंसर क्या है एमसीक्यू का, तो देखो ये हम आज के दिन बताना प्रेफर नहीं करेगा। रीजन क्या कि जो तुम लोग का आंसर मान लो सोचा हुआ है उसमें let's say दो तीन अगर एमसीक्यू गलत हो जाए तो फालतू में डिमोटिवेशन होता है अगला दो एग्जाम के लिए। और एनीवेज हम लोग वो आंसर को अब चेंज नहीं कर सकते। सो एमसीक्यू का आंसर क्या था, डिस्क्रिप्टिव का आंसर क्या होना चाहिए, ये हम जरूर डिस्कस करेगा, पर आज नहीं। एक बार एफएमएसएम खत्म हो जाए, ग्रुप टू खत्म हो जाए, फिर पक्का। सो ये मेरा रिक्वेस्ट है, ना तुम लोग अपने फ्रेंड से डिस्कस करो, ना कहीं और जाकर जानने का कोशिश करो कि राइट आंसर क्या था, क्यों एनीवेज पेपर को हम लोग चेंज नहीं कर सकते। अगला तो एग्जाम के लिए अच्छे से प्रिपेयर करना, उसके लिए all the best. So final conclusion ये था, paper moderate level of difficulty था, बहुत लेंदी था। सो 75-80 मार्क्स अगर तुम लोग अटेम्प्ट करके आए, जो श्योर नहीं है कि राइट है या रॉन्ग, पर रीजनेबल एक्यूरेसी के साथ, तो आपको टेंशन नहीं लेना। अगला दोनों एग्जाम के लिए अच्छे से पढ़ो, आज का तुम लोग का नैया पार हो जाएगा। चलिए एनीवेज, अगला दो एग्जाम के लिए ऑल the best. अब क्या आंसर होना चाहिए क्या नहीं, ये हम लोग जरूर डिस्कस करेंगे, पर आफ्टर कंप्लीटिंग ग्रुप टू।